Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि भविष्य में 498A के केस नहीं होंगे और चल रहे केस होंगे ख़त्म। इसमें हाल ही में supreme court ने एक फैसला दिया है। आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस केस में पत्नी ने 498A का केस पति पर और उसके परिवार वालों पर किया, पर इसमें पति पक्ष को राहत मिली। इस मामले में पति पक्ष 498A के केस को quash करवाने के लिए हाई कोर्ट गया और कोर्ट ने ये माना कि पत्नी ने गलत तरीके से केस दर्ज किया है और कोर्ट ने पूरी 498A की प्रोसीडिंग को ख़त्म कर दिया। ये झारखंड हाई कोर्ट का मामला है। इसमें लड़के के माता-पिता थे, वो थे पिटिशनर, और उनका कहना था कि हम पर ये गलत मामला गलत तरीके से दर्ज करवाया गया है। जो इनकी बहू है उनके द्वारा डॉरी और टॉर्चर के आरोप भी लगाए गए थे और और भी कई अन्य आरोप सास ससुर और पति पर बहू के द्वारा लगाए गए थे। इसमें लड़के के माता-पिता के द्वारा ये कहा गया कि ये सारे आरोप झूठे हैं और जब ये आरोप लगाए गए तब वो ट्रैवल कर रहे थे। इसके अलावा कोर्ट ने ये भी देखा कि लड़के के माता-पिता हैदराबाद में निवास करते हैं और ये जो घटना है वो धनबाद शहर की है और बहू के द्वारा सारे आरोप सामान्य प्रकृति के लगाए गए थे। यहाँ पर कोर्ट ने पूरी प्रोसीडिंग को quash कर दिया, इंक्लूडिंग कॉग्निजेंस ऑर्डर भी। यहाँ पर झारखंड हाई कोर्ट ने ये भी माना है कि महिला इस कानून को हथियार की तरह इस्तेमाल कर रही है, जबकि ये सुरक्षा के लिए बनाया गया कानून है। इस judgement का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।